नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आचार्य एकदेव। आप सब कैसे हैं? मुझे आशा है आप लोग कुशल मंगल से होंगे, स्वस्थ होंगे, प्रसन्न होंगे, मस्त होंगे। चैनल पे आप नए हैं तो चैनल पे को चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। आज हम बात कर रहे हैं बुध ग्रह जो राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं, मीन राशि में अभी गोचर कर रहे हैं। अब ये 26 मार्च को 26 मार्च 2024 को ये शत्रु राशि में गोचर करेंगे, अर्थात मेष राशि में गोचर करेंगे। ये सभी लग्नों पे मेष लग्न से लेकर के मीन लग्न तक अपना प्रभाव क्या देंगे, मेष राशि से लेकर के मीन राशि तक प्रभाव क्या देंगे, ये पूरे जानकारी आप सभी को देने जा रहा हूं। मित्रों, बुध देव अपनी नीच राशि को छोड़कर और राहु के काफी समय से पीड़ित रहकर अब अपनी राशि को बदल रहे हैं। अब बुध देव अपने शत्रु मंगल की राशि में गोचर करेंगे और यहाँ देवगुरु बृहस्पति के साथ रहेंगे। देवगुरु बृहस्पति और मंगल देव दोनों ही बुध के अपना शत्रु मानते हैं, इसीलिए बुध शत्रु के साथ और शत्रु क्षेत्र में भी रहेंगे। यहाँ पर बुध देव दो <clears throat> छब क्षेत्र रहेंगे। बुध देव 26 मार्च को मेष राशि में गोचर करेंगे, फिर 2 अप्रैल को वक्री हो जाएंगे। वक्री अवस्था में ही चलते चलते पुनः मीन राशि में आ जाएंगे 9 अप्रैल को। उसके बाद 25 अप्रैल को मीन राशि में ही मार्गी होंगे और 10 मई को वापसी मेष राशि में आएंगे और 31 मई तक मेष राशि में गोचर करेंगे।
गोचर करके अपने मित्र शुक्र के राशि वृषभ राशि में यानी 1 जून को वृषभ राशि में गो वृषभ राशि में मित्र शुक्र की वृषभ राशि में चले जाएंगे। बुध ग्रह साल में 3 से 4 बार वक्री होता है। आइए जानते हैं बुध ग्रह का फल सभी लग्नों पर सभी राशियों पे अपना प्रभाव क्या देंगे। तो बात करेंगे मेष राशि, मेष लग्न और मेष राशि के जातकों को। मेष राशि के जातकों का जो स्वामी है तृतीय भाव और छठे भाव के स्वामी अब लग्न में गोचर करने जा रहे हैं और ये क्या प्रभाव देंगे मेष लग्न और मेष राशि के जातकों को। तृतीय और षष्ठेश बुध लग्न में आएगा, इसीलिए दिमाग कुछ तेज चलेगा और कुराफाती भी हो जाएगा, कुछ उतावलापन भी रहेगा। स्वास्थ्य के लिए यह बहुत कठिन नहीं है। एसिडिटी की समस्या बढ़ सकती है। इस समय आप सलाह अच्छी देंगे, लेकिन आपकी सलाह से कोई संतुष्ट नहीं होगा। आर्थिक मामलों के लिए यह स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, परंतु शिक्षा प्रतियोगिता के लिए यह कठिन है। शिक्षा प्रतियोगिता के लिए यह ठीक है। अगर कोई आप एग्जाम दिए हैं, कोई इंटरव्यू दिए हैं, उसमें आपको सफलता भरपूर मिल मिलेगा। अब बात करते हैं वृषभ लग्न और वृषभ राशि। वृषभ लग्न और वृषभ राशि के जातकों को, को <clears throat> पंचमेश और धनेश के द्वादश भाव में आने से यह अच्छा योग नहीं बनाएगा। कोई बुरी खबर आपको सुनने को मिल सकती है। गलत फैसला के कारण पैसे की हानि का <clears throat> हानि करा सकता है। शिक्षा प्रतियोगिता में बहुत प्रयास के बाद सफलता मिलेगी। जिनकी कुंडली में जन्म के समय बुध द्वादश भाव में है, उनको ज़्यादा ही परेशानी होगी। अब बात करते हैं मिथुन लग्न और मिथुन राशि के जातकों को। मिथुन लग्न लग्न और मिथुन राशि, लग्नेश और सुखेश बुध एकादश भाव में आ रहा है, अतः आपके आर्थिक मामलों में अच्छी सफलता मिलेगी। शिक्षा और प्रतियोगिता के लिए भी यह समय आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अपने फैसले आप ही <clears throat> सही ले पाएंगे और आप सलाह भी अच्छी दे पाएंगे। नए कामों के लिए भी आपके लिए बेहतर समय रहेगा। लाभ आप समय का उठाएं। अब बात करते हैं कर्क लग्न और कर्क राशि के जातकों के लिए। के लिए बुध द्वादश और तृतीय भाव का स्वामी है, जिसके दसम भाव में आने से बाहरी मामलों में और बाहरी लोगों से बहुत सहयोग मिलेगा। भूमि भवन इस समय धन ना आए ना लगाएं, नहीं तो नुकसान होने की पूरी संभावना बनेगी। उच्च अधिकारियों से आपको सहयोग प्राप्त होगा। पारिवारिक मामलों में सोच सोचेंगे अधिक, परंतु कितना कर पाएंगे यह कहना मुश्किल है। सिंह लग्न और सिंह राशि के जातकों के लिए बुध धन के मामलों के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह दूसरे और एकादश भाव का स्वामी है। यह सिंह लग्न के लिए नवम भाव में आएगा, भाग्य स्थान पर आएगा। इसका आना अच्छा है। धन के मामले में यह बहुत ही अच्छा है। इनकम बढ़ेगी आपके लिए। मन की स्थिति थोड़ी खराब रहेगी। आप अपने ही मन की करेंगे, दूसरों की नहीं सुनेंगे। और इस समय मेहनत से मेहनत से नहीं, अपने दिमाग से ज़्यादा लाभ आप पा सकेंगे। अब बात करते हैं कन्या राशि, कन, कन्या लग्न कन्या राशि के जातकों के लिए बुध लग्नेश और दशमेश आपके अष्टम भाव में आने से शुभ फल नहीं प्राप्त होंगे। ऐसे में कूटनीतिक बल की वृद्धि होगी और कूटनीति से शत्रुओं को आप परास्त करेंगे। इस समय दुश्मनों के कारण या बीमारी के कारण आपके धन खर्च होगा। आर्थिक लाभ के लिए बहुत मेहनत आपको कड़ी परिश्रम करना पड़ेगा। प्रयास करने, करें कि उच्च अधिकारियों से तनाव ना हो। इस समय पद हानि का योग भी बनेगा।
अब बात करते हैं तुला लग्न और तुला राशि के जातकों का। तुला लग्न वाले का भाग्येश और द्वादश बुध आपके सप्तम भाव में आएगा। जीवन साथी के कारण आपको लाभ की स्थिति बनेगी। यदि शादीशुदा हैं तो अपने जीवन साथी के सहयोग और सलाह से काम करें, लाभ मिलेगा। वैसे इस समय बुध का एक नकारात्मक प्रभाव यह है कि इस समय आप किसी भी बात किसी की बात नहीं सुनेंगे और अपने मन की करेंगे, परंतु यदि सुनेंगे तो आपको ही लाभ में रहेंगे, बाकी आप पर निर्भर है। कभी-कभी पति पत्नी में नोक-झोंक का सामना आपको करना पड़ सकता है या छोटी सी बात कोई बड़ी कलेश भी बन सकती है। वृश्चिक लग्न और वृश्चिक राशि, अष्टमेश तथा लाभेश के छठे भाव में आने से धन हानि का प्रबल योग बनेगा। वैसे कोई लंबी बीमारी हो तो उसे राहत भी मिलेगी, परंतु बौद्धिक क्षमता प्रभावित रहेगी और निर्णय लेने में कठिनाई होगी। यह समय मिला-जुला परिणाम देने वाला होगा होगा। बेकार के, के तनाव बढ़ेंगे, खर्च की भरमार होगी, कर्ज भी लेना पड़ सकता है और स्थान परिवर्तन की भी संभावना है। धनु लग्न धनु राशि, धनु लग्न सप्तमेश और दशमेश बुध आपके पंचम भाव में आ रहा है, अतः देवगुरु बृहस्पति भी वहीं पे विराजमान है जहां सप्तमेश और दशमेश और लग्नेश का युति आपके पंचम भाव में होगा। अतः सलाह देने की क्षमता आपकी अच्छी रहेगी, परंतु धन के मामले में संघर्ष की स्थिति भी बन सकती है। कोई आपसे आपकी परामर्श, आपसे मदद लेना चाहेंगे, लेकिन आपको धन देने के लिए नहीं चाहेंगे, तो उसके लिए आपको कड़ी मेहनत करना पड़ेगा। और सलाह देने की क्षमता तो अच्छी रहेगी, परंतु धन के मामले में संघर्ष की स्थिति भी बनी रह, बनी सकती है। यात्रा से आपको होगा लाभ, शिक्षा में सफलता मिलेगा, लेकिन उनको ही जो दिन रात मेहनत कर रहे हैं। बाकी नुकसान उठा सकते हैं, परंतु संतान के मामले में कुछ परेशानी भी होगी। जिनको इस महीने संतान होनी है वो अपने डॉक्टर से सलाह लेते रहें। अब बात करते हैं मकर लग्न और मकर राशि। मकर लग्न के जातकों के लिए षष्ठ और भाग्येश बुध अब आपके चौथे भाव में आ रहा है, अतः यह आपके, आपसे अधिक आपके माता-पिता के लिए लाभकारी है। आपके लिए भूमि संबंधित कार्यों में बहुत लाभ देगा। परिवार से किसी कारण से दूर जाना पड़ सकता है। यह बुध कार्य व्यापार में बहुत लाभ देगा, अतः बहुत लाभ देगा, अतः उत्तम है, लेकिन यह आपका किसी से बहुत बड़ा झगड़ा भी करवा सकता है। आपके साथ कोई बड़ी धोखेबाजी हो सकती है या कोई आपका विश्वास भी तोड़ सकता है। जिनको ब्लड प्रेशर की परेशानी है या हार्ट का कोई ऑपरेशन हुआ है तो अपना इस समय थोड़ा सेहत का ध्यान रखें, लापरवाही ना करें। अब बात करते हैं कुंभ लग्न और कुंभ राशि के जातकों के लिए। बुध अष्टम और पंचम भाव का स्वामी है। यह अब आपके तीसरे भाव में आने वाला है 26 मार्च को, अतः यह आपको निरोगी बनाएगा, साथ ही मेहनत और बुद्धि का सामंजस्य भी देगा, लेकिन करीबियों से कुछ कष्ट भी देगा। दूसरों की बातों को अपने तक ही रखें तो बेहतर है। इस समय कुछ आर्थिक कठिनाइयों का अनुभव होगा, साथ ही पारिवारिक सुख में कुछ कमी रहेगी।
रहेगी। अब बात करते हैं मीन लग्न, अंतिम लग्न और अंतिम राशि। मीन लग्न और मीन राशि के जातकों के लिए बुध चतुर्थ और सप्तम भाव का स्वामी है, जो अब आपके दूसरे भाव में प्रवेश कर रहा है। वैवाहिक जीवन के लिए बुध की यह स्थिति ठीक नहीं है। रिश्तों में तनाव पड़ेगा। हो सकता है यह जीवन साथी के किसी गलत फैसले के कारण से धन की हानि हो सकती है। यदि पिता का स्वास्थ्य ठीक नहीं हो तो थोड़ा अधिक ध्यान देना होगा, क्योंकि इस समय रोग ठीक होने में समय लग सकता है। वैसे इस बुध के कारण आपके अंदर आत्मविश्वास बहुत रहेगा। अब बात करते हैं मेष लग्न से मीन लग्न, मेष राशि से मीन राशि तक, चाहे आप राशि के अनुसार से देख लें या आपके अपने लग्न के अनुसार। अगर आपका लग्न मेष है, राशि मान लिया जाए कर्क है, तो आप मेष राशि और कर्क राशि का दोनों का आप देख लीजिए। दोनों में अगर बराबर है तो बहुत अच्छा है, अच्छा है, नहीं तो फिफ्टी फिफ्टी। अगर दोनों में खराब है बता रहे तो आप संभल के रहें। इस वक्त आप पक्षियों को रोज फिटकरी में के थोड़ा फिटकरी ले लीजिए, उसमें हरी मूंग फूलने दे दीजिए, भिगो दीजिए रात को, और सुबह में वो फूला हुआ मूंग पक्षी को डालें, गाय को पालक खिलाएं, गणेश भगवान को दुर्वा चढ़ाएं। इससे आप सभी को लाभ मिलेगा। और हनुमान चालीसा का तो पाठ नित्य ही करना चाहिए, इससे आपको बहुत लाभ मिलेगा। और शिवलिंग पर भी हरी मूंग चढ़ाइए, शिवालय में जा कर के जलाभिषेक कीजिए और पांच दाना जो है गणेश भगवान को, अशोक सुंदरी पे, कुमार कार्तिकेय को, कमल हस्त पे, फिर शिवलिंग पे आप चढ़ाइए, इससे भी आपको लाभ मिलेगा। और जब भी आप शिवालय जाते हैं जल चढ़ाने के लिए तो आप अपने घर से ले करके जल जाइए, ताकि बहुत आदमी सदियों से ही, बहुत आदमी मंदिर से ही लोटा लेते हैं, मंदिर के ही नल से जल भर के शिवलिंग को चढ़ाते हैं, तो वो भी फायदा करते हैं, नहीं करते हैं सो बात नहीं है। लेकिन अगर आपको अपने घर से जल लेके आप शिवालय जाते हैं तो आपकी समस्या बताने की ज़रूरत नहीं है, वो जल में समावित है और बाबा भोले जो भी आपका समस्या है सिर्फ वो जल अपने घर से ले जाइए, चढ़ाइए और आपका समस्या का समाधान के लिए आप सिर्फ प्रार्थना कीजिए, आपकी मन्नतें पूरी होगी। इसी के साथ अपनी वाणी को यहीं पे विराम देते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए। आज का दिन आप सभी को मंगलमय हो। स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, मस्त रहिए, प्रेम से बोलिए राधे राधे। कमेंट बॉक्स में राधे राधे लिखना ना भूलें। प्रेम से बोलिए राधे राधे।